मोटू और पतलू नगर के अच्छे दोस्त थे, जो हर बार कुछ नया मस्ती ढूंढते रहते थे। एक दिन वे बाजार में घूम रहे थे जब उन्होंने एक रहस्यमय जेब देखी। यह जेब बहुत ही चमत्कारी दिख रही थी और उसकी रौंगत से आत्मा को स्पर्श हो रहा था।
मोटू अरे पतलू, देखो यह कैसी जेब है। इसमें कुछ बहुत ही विचित्र है। पतलू हाँ मोटू भैया, लगता है यह कुछ कहानी से आई है। चलो इसे खरीद कर देखते हैं।
मोटू ने वह जेब खरीद ली और वे अपने घर की ओर बढ़े। जब वे घर पहुंचे तो मोटू ने वह जेब खोली और देखा कि उसमें एक चमत्कारी वॉलेट था।
मोटू देखो पतलू, यह कैसा चमत्कार है। पतलू हाँ मोटू भैया, इसमें कुछ तो बात है।
जैसे ही मोटू वॉलेट को छूने लगे, वह देखा कि उसमें से सोने की मुद्राएं बरस रही थी। वह हैरान होकर उसे पतलू के सामने लेकर गया।
मोटू पतलू देखो यह कैसा चमत्कार है। यह वॉलेट सोने की मुद्राएं निकाल रहा है। पतलू वाह मोटू भैया, यह वाकई magical wallet है।
वे दोनों हंसते हंसते सोने की मुद्राओं को देख रहे थे जब एक चमत्कार हुआ। वॉलेट एक मिनट के बाद खुद ही बंद हो गया। मोटू और पतलू हैरान हो गए।
मोटू अरे यह क्या हो गया? पतलू शायद यह वॉलेट एक समय के लिए ही चमत्कारिक रह सकता है। मोटू हाँ, लेकिन हमें इसका सही उपयोग करना होगा।
इसके बाद से मोटू और पतलू ने उस वॉलेट का सही तरीके से उपयोग करना शुरू किया। जब भी उन्हें कोई आवश्यकता होती, वे बस वॉलेट को खोलते और चाहे जो भी चाहते होते, वह स्वयं ही प्राप्त हो जाता।
मोटू पतलू यह वॉलेट हमारी हर मुश्किल को आसान बना रहा है। पतलू हाँ मोटू भैया, इससे हमें कभी भी कोई परेशानी नहीं होगी।
ऐसा चलता रहा और मोटू और पतलू ने जीवन को और भी मस्ती भरे बना दिया। लेकिन एक दिन जब वे अपने दोस्तों के साथ बाहर थे, एक दुश्मन ने उनकी magical wallet चुरा ली।
मोटू पतलू मेरी वॉलेट कहाँ गई? पतलू वहां उस दिशा में एक शत्रु दौड़ा है। मोटू और पतलू ने उस शत्रु की पीछा करना शुरू किया। उन्होंने बहुत कोशिशों के बावजूद उसे पकड़ा नहीं। पतलू मोटू भैया, हमारी वॉलेट लौटाने का कोई रास्ता है क्या? मोटू हाँ पतलू, हमें इसे वापस पाना होगा।
वे निराश होकर अपने घर की ओर लौटे और सोचने लगे कि अब क्या करें। तभी एक दिन एक बूटपॉल उनके पास आया। बूटपॉल, नमस्ते मोटू और पतलू। मैंने देखा कि तुम्हारी वॉलेट चोरी हो गई है। मैं तुम्हारी मदद कर सकता हूँ।
मोटू कैसे?
बूटपॉल ने एक और जादुई वॉलेट उन्हें दिखाया। बूटपॉल, यह वॉलेट तुम्हारी चोरी हुई वॉलेट को ढूंढने में मदद करेगा। इसके जरिए तुम उसे देख सकोगे और वापस पा सकोगे। मोटू और पतलू ने उस जादुई वॉलेट को लिया और उसकी मदद से वापसी की कोशिश करने लगे। जादुई वॉलेट ने उन्हें उस चोरी हुई वॉलेट की पूरी कहानी दिखाई।
मोटू यह कैसा जादू है?
बूटपॉल, यह जादू तुम्हारे ईमानदारी और सच्चाई को पहचानता है। इससे तुम उस चोरी हुई वॉलेट को सीधे तरीके से पा सकोगे। मोटू और पतलू ने उस जादुई वॉलेट की मदद से अपनी वॉलेट को ढूंढा और उसे वापस पा लिया। उन्होंने बूटपॉल का आभार व्यक्त किया और उससे यह सीखा कि ईमानदारी और सच्चाई का मूल्य अद्भुत होता है। इसके बाद से मोटू और पतलू ने जादुई वॉलेट का उपयोग नहीं किया और अपने जीवन में सच्चाई और ईमानदारी को महत्वपूर्ण माना। वे हमेशा दूसरों की मदद करने और सच्चाई में रहने का प्रयास करते रहे। उनकी यह कहानी नगर में एक सच्चे और ईमानदार दोस्तों की मिसाल बन गई।
Which story did you like? Tell us in the comment box and like and share. Don't forget to subscribe to our story.